आप शबी वक्तों को जैस्त्री रादे सजनों आए हम आपको जो है आठवे दिन के नवरात्र के बारें बताते हैं मा भगवती का आठवे दिन किसी विधी से पूजन करना है तो सजनों आप देखते रहें असल आस्ता के माध्यम से मापको बताने जा रहे हैं आठवे जो नवरात्र है महागवरी का है माता महागवरी का ध्यान करन से आठ की समस्त मनो कामना पूरी हो सकती है सभी मनों कामना पूरी लेकिन विधी जरूरी है विधान जरूरी है और आठवे दिन मा को विशेश भोग क्या लगाएं क्या अर्पन करें ये हम आपको बता रहे हैं तो आप याद रखिएगा आठवे दिन मा भगवती महा गुणी को सुन्दर अवाहन करें सुन्दर पूजन करें जल से शनान कराएं पंचामर से शनान कराएं दूद से शनान कराएं और जो आपने नवरते बो रखे ना उनमें भी दूद का छीटा लगाएं शनान कराईएं और आठमें दिन जो है मा भगवती को सुन्दर शनान करके वस्त्र आरपन करें एक छोटी चुन्नी जरू जो आपने तस्वीर रख रखें दो माता की उस माता की तस्वीर में छोटी चुन्नी एक उढ़ाईएं आप नव की छोटी माता छोटी है तो आप छोटी चुन्नी लाइएं हो सकें तो चुन्नी भले छोटी हो या बड़ी हो नव के नव दिन तक जिस माता का दिन है एक चुन्नी उढ़ाते रहें अरपन करते रहें मा क तो सजनों याद रखें कि महागवरी को जो है सुन्दर तिलक लगाएं, केसर युक्त तिलक होना चाहिए, जो भी आपके पास चन्नन हैं, उस तिलक में जो है थोड़ा सा केसर जरूर मिलाएगा, केसर युक्त तिलक करें, चावल चढाएं और पुष्प माला अरपन करें, फिर धूप दीप नए बेद्ध भगवकती के सामने धूप दीप अरपन करें, सुन्दर जो इत्र अरपन करें, सुन्दर अगरवत्ती जलाएं, दीप जलाएं, और फिर थोड़ा सा जलका, गंगा जलका छीटा लगाते हुए, इसके बाद भगवती को जो है भोग अरपन करें, पांच प्रकार की, तत्वश्यात इससे क्या होगा, पांच प्रकार की विष्ठान अरपन करें, और पांच प्रकार के फल अरपन करें, और उस फल में भी एक नारियल का फल होना चाहिए, यदि आप ये अरपन कर रहे हैं, तत्वश्यात आप लोग मा भगवती के सा आमने दक्षना अरपन करें उसे फिर वो भल है वो दक्षना है किशी कन्या को देना चाहिए इससे क्या होगा है ये आपके हां संतान में रुकावट है संतते में बढ़ध्री नहीं है संतान नहीं होती है, संतान में विविधान आ रहा है, तो आपको इस विदी से पूजन कराईएगा, और मा भगवती का शंपुट पाट कराईएगा, शरणागत दीनारत प्रित्रानाय परायने, सरवस्यारति हरे देवी, नारायनी नमोस्तु के, इस विदी से दी आप पाट क आते सजनों, तो याद रखिये, आपको मा भगवती की कृपा होगी, और आपके घर में संतती में जो रुकावट है, वो दूर हो जाएगी, लेकिन स्रद्भा और भाव ये नहीं, तुरंत जो है, आप सोचो कि आज ही फलना ऐसा नहीं, इस विदी से दी आप पूजन करते तो एक मा एक दिन भगवती की कृपा होगी, और आपके घर में जो संतान की दिक्कत है, वो पूरी हो जाएगी, सखलता प्राप्त हो जाएगी, इस विदी से, और फिर जो है, सुन्दर एक कन्या का पूजन करके, और कन्या का पूजन करके, वो जो फलने स्ठान डख्षना किसी कन्या को आप दे दिजी, कोई कन्या हो, छोटी कन्या हो, उसको प्रदान, और उसके चरंद हो करके, वो जल का छीटा लगाएगा, और उसको कन्या को तिलक करके, केसर युक्त तिलक करके, दक्षना और मिश्ठान फल उसको दे दिजेगा, और भगवती का जो है, सामन मा भगवती की पूजा करते हैं मा भगवती की सेवा करते हैं जरूर मा भगवती की क्रपा तुम पर होगी और तुम्हारे हाँ संतान की प्राप्ती होगी और मा सेरा वाली जरूर क्रपा करेगी जै मा सेरा वाली जै स्री राधे जै स्री कृष्ट